हे गाइस, तो स्वागत है आपका मेरे YouTube channel Mamta fashion studio में। तो आज मैं आपके लिए एक kurti की full cutting and stitching video लेके आई हूँ, जिसमें हम ये ट्रेंडिंग kurti बनाएंगे। ये देखिए, ये जो स्लीव्स है, इसकी नेक डिज़ाइन और पूरा इसका कट cutting और stitching मैं आपको बताऊंगी। तो चलिए गाइस, वीडियो को शुरू कर लेते हैं। तो गाइस, kurti की cutting करने के लिए पहले मैंने ये इसका एक पार्ट का बिछा लिया है, ये देखिए, जिस पर हम कोटी का निशान लगाएंगे। तो कोटी जो हमारी लेंथ है वो तेरह इंचेस होगी और हम एक इंच का मार्जिन लेके चौदह इंचेस पे मैं निशान लगाऊंगी। ये देखिए, इस तरीके से निशान लगा लेंगे हमारे, एक लाइन ड्रॉ कर लेंगे स्ट्रेट। आप चाहे तो कोटी चौदह से पंद्रह इंचेस की भी कर सकते हैं। ये देखिए, अब ऊपर में हम आर्म होल, आर्म ब्रेथ लेंगे तीरा, सात इंचेस का मैंने तीरा लिया हुआ है, ये देखिए। और जो आर्म होल है वो मैंने साढ़े छः इंचेस लिया हुआ है, ये देखिए, इसी तरीके से ले लें आप भी। चेस्ट जो है वो मैंने साढ़े नौ इंचेस लिया हुआ है और कमर जो है वो मैंने साढ़े आठ इंचेस पर निशान लगाया है कमर का, ये देखिए। अब इन सारे निशानों को हम जॉइंट कर लेंगे। ये देखिए, एक्स्ट्रा मार्जिन भी ले लिया है मैंने डेढ़ दो इंचेस का, जितना आपको रखना हो आप रख सकते हैं, डेढ़ का भी रख सकते हैं, दो का भी रख सकते हैं। अब हम इसे गोलाई दे देंगे आर्म होल की। और ये हमने एक डीप गोलाई दी है जो हमारे फ्रंट पार्ट में होती है, वो भी हमने दे दी है। तो अब हम इसकी cutting कर लेंगे। ये देखिए, इस तरीके से मैं इसकी cutting कर लूँगी। ऊपर की कोटी की है हमारी cutting हो गई है, ये देखिए, इस तरीके से cutting मैंने ये कर ली है। अब ऐसी हमें इसके दूसरे पार्ट की भी cutting कर लेनी है। तो मैंने ये इसके दूसरे पार्ट की भी cutting कर ली है। तो अब जो हमें ये डीप वाली cutting करनी है, तो ये जो डीप वाली cutting है वो आगे वाले पार्ट में होती है। तो ये हमारा आगे का पार्ट हो गया और ये हमारा पीछे का पार्ट हो गया है, ये देखिए। तो दोनों पार्ट्स की मैंने cutting कर ली है। अब इसके नीचे जितना भी एक्स्ट्रा कपड़ा ये मेरा बचा हुआ है, मैंने ये सारा कपड़ा ले लिया है। आप अपनी लेंथ के अकॉर्डिंग ले लें, जितनी आपको kurti की लंबाई रखनी है उसमें से तेरह इंच माइनस करके उसके बाद अपनी लेंथ ले लें। तो ऊपर जो कपड़ा मैं cutting कर रही हूँ उसमें से हम स्लीव निकालेंगे और नीचे का मैंने ये पूरा पूरा कपड़ा ले लिया है। ये देखिए, ट्वेंटी इंचेस है तकरीबन इसकी चौड़ाई, जिसकी हम प्लेट्स बनाएंगे। पूरा मैंने ये कपड़ा ले लिया है। अब मैं इस रख के दिखा देती हूँ आपको एक बार। ये देखिए, इस तरीके से ये अटैच होगा।
हमारी कोटी। तो अब हम स्लीव की cutting करेंगे। तो स्लीव की cutting करने के लिए मैंने ये डबल कपड़ा रखा हुआ है और इसकी जो चौड़ाई है वो मैंने नाइन इंच ली हुई है। स्लीव्स की cutting करने में हम जो चौड़ाई होते हैं वो चेस्ट का फोर्थ पार्ट लेते हैं। तो साइड से हम थ्री इंचेस का निशान लगा रही हूँ मैं। ये देखिए ओपन साइड से मैंने थ्री इंचेस पे निशान लगाया है, ये देखिए। अब स्लीव्स की जो हमारी गोलाई होती है हम वो गोलाई दे देंगे इसमें। ये देखिए, ये देखिए इस तरीके से। और नीचे से मैंने जो स्लीव्स की चौड़ाई है वो मैंने चार इंचेस रखनी है, लेकिन मैंने दो इंचेस का मार्जिन लिया है तो ये छः इंचेस हो गई है। ये देखिए इस तरीके से। ये देखिए साढ़े चार इंचेस मैंने ले लिया है और डेढ़ इंचेस का मार्जिन का निशान लगा दिया है। ये फिटिंग वाली सिलाई लगेगी हमारी यहाँ पर। ये देखिए इस तरीके से। ये देखिए अब जो है मैंने स्लीव्स में भी हमारी एक अंदर को cutting होती है, फ्रंट की अलग होती है, बैक की अलग होती है, तो मैं ये फ्रंट की cutting का मैंने निशान लगा दिया है। ये देखिए मैं आपको थोड़ा डार्क करके दिखा देती हूँ। ये ये देखिए इस तरीके से। तो ये मैंने निशान लगा दिए हैं दोनों के। बट जो हमारी सेंटर अंदर वाली cutting होती है उसकी cutting हम बाद में करेंगे, पहले मैं सिर्फ ऊपर वाली cutting कर दे रही हूँ। ये देखिए जब हम इसकी सिलाई करेंगे तब हम इसकी cutting करेंगे। तो गाइज़ ये बैक नेक है और बैक पे मैंने ये डिज़ाइन बनाया हुआ है। आपको अगर ये डिज़ाइन बनाना हो तो इसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। तो अब मैं इसका ऊपर नेक बनाऊंगी। तो फोल्ड कर लिया है मैंने ऊपर, मैं नॉर्मली सिंपल सा गला बना दूंगी। थ्री इंचेस में गले की चौड़ाई लूँगी और लंबाई भी मैं थ्री इंचेस ही लूँगी। ये देखिए एक राउंड नेक ड्रॉ कर लेंगे। आप चाहें तो डीप नेक भी बना सकते हैं। ये देखिए cutting मैंने कर ली है। अब मैं इसमें सिंपली जो हमारी और एक पट्टी होती है जिसे हम तिरछी पट्टी भी बोलते हैं वो लगा लेंगे। और सिंपली जैसे हम फोल्ड करते हैं नेक को नॉर्मली वैसे ही कर लेंगे। मैंने इसमें पेस्टिंग का यूज़ नहीं किया है, ना ही बुकरम का, ना ही फ्यूज़ पेपर का। ये देखिए कट लगा लेंगे हम इस तरीके से और इसको एक और बार फोल्ड कर लेंगे। ये पट्टी भी बहुत अच्छे से लग जाती है, आप ट्राई करें ज़रूर इसको। ये देखिए इस तरीके से हाफ इंच से भी कम फोल्ड करेंगे हम इसे। बहुत ही फिनिशिंग में लगती है ये, आप एक बार ज़रूर ट्राई करें। ये देखिए इसी तरीके से मैं फोल्ड कर दूंगी इसको। अब इस पट्टी में जो आगे हमारा एक्स्ट्रा जो कपड़ा निकल रहा होगा हम उसकी cutting कर लेंगे। ये देखिए हल्का सा एक्स्ट्रा कपड़ा निकल रहा है ये, इसकी cutting कर लेंगे और उसके बाद इसमें तुरपाई कर देंगे। बहुत ही फिनिशिंग में आएगी ये। ये देखिए ये जो एक्स्ट्रा कपड़ा है मैंने इसकी cutting कर ली है। अब मैं आपको ये दिखा देती हूँ।
ये देखिए, अब हम इसको इस तरीके से तुरपाई कर देंगे, इस तरीके से, और ये एकदम शेप में आएगा। देखिए ज़रा भी टेढ़ा नहीं हुआ है, एकदम राउंड बनाया है। ये देखिए, तो अब मैं आपको बता देती हूँ कि हमें नीचे का पार्ट इसमें कैसे ऐड करने हैं। तो मैंने ये दोनों चारों पार्ट्स बिछा लिए हैं। देखिए आपको जो ये नेक की लिंक है और नेक की जो डिज़ाइन है, अगर आपको बनानी है तो इनकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। तो अब मैं आपको बता देती हूँ इनको हमें कैसे जॉइंट करना है। जैसे मैंने ये कपड़ा बिछाया हुआ है, आप भी ऐसे बिछा लें। और यहाँ पे हमें प्लेट्स बनानी है, जितना हमारा कमर का कपड़ा है उतनी ही हमें प्लेट्स बनानी है। तो मैंने ये आगे का गला ले लिया है, उसके ऊपर मैं आगे वाला पार्ट रख रही हूँ इस तरीके से। ये देखिए, तो जहाँ तक हमारी फिटिंग होगी वहाँ तक हमें सिंपली रख लेना है कपड़ा और उसके बाद हमें सेंटर में प्लेट्स डालनी है। बाकी आप अपने कपड़े की चौड़ाई के अकॉर्डिंग प्लेट्स डालें। कपड़ा ज़्यादा है तो आप थोड़ी ज़्यादा डाल सकते हैं, बाकी आप छोटी छोटी प्लेट्स भी डाल सकती हैं, वो भी अच्छे लगेंगी। मैंने ये तकरीबन हाँ वन वन इंचज़ की प्लेट्स डाली हैं और वन वन इंचज़ की ही दूरी पर डाली हैं। ये देखिए, तो इसी तरीके से डाल लेंगे हम। प्लेट्स हमें सेंटर में ज़्यादा डालनी है, साइड्स में हमें नहीं डालनी है क्योंकि वहाँ हमारी फिटिंग लग जाएगी तो वो प्लेट्स नहीं दिखेंगी और, और वैसे भी वहाँ पे फिर फूला फूला हो जाएगा अगर आप वहाँ प्लेट लगाते हैं तो। तो हमें सेंटर में ज़्यादा से ज़्यादा प्लेट डालनी है। तो ये देखिए मैंने आगे के पार्ट में प्लेट्स डाल ली हैं। ये देखिए कुछ इस तरीके से डली हैं ये। अब मैं इनके ऊपर एक टॉप स्टिच लगा दूँगी ताकि यहाँ से कपड़ा फूले ना और ये पक्का हो जाए। ये देखिए कपड़ा बैठ जाए हमारा यहाँ से। प्लेट्स की वजह से कपड़ा थोड़ा उठने लगता है क्योंकि। ये देखिए, तो इसी तरीके से मैंने जैसे आगे के पार्ट में ये प्लेट्स डाली हैं, ऐसी है आप पीछे के पार्ट में भी प्लेट्स डाल लें। ये देखिए मैं आपको पीछे के पार्ट में भी प्लेट डाल के दिखा देती हूँ। ये देखिए इसको भी सिंपली हमें ऐसे ही रखना है। ये देखिए, और हमें प्लेट्स डाल लेनी है। ये देखिए इसी तरीके से। ये देखिए, तो ऐसे ही डाल लें आप भी। तो प्लेट्स मेरी बैक के पार्ट में भी डल गई हैं। अब यहाँ पे भी हम एक टॉप स्टिच लगा लेंगे फटाफट से और उसके बाद हम इनके कंधे जोड़ेंगे ड्रेस के। आजकल बहुत ही ट्रेंड में है ये ड्रेस। तो ये देखिए यहाँ भी प्लेट्स डल गई हैं। तो अब हम इसके कंधे जोड़ेंगे। तो मैंने इस पर पहले तुरपाई नहीं करी थी क्योंकि हम इसके कंधे जोड़ लेंगे, उसके बाद हम इसमें तुरपाई करेंगे बैक के गले में। तो ये देखिए हम इसमें तुरपाई करेंगे। तो ये जो हमारी एक्स्ट्रा पट्टी थी इसको हम कवर कर लेंगे, जैसे कि हम जोड़ते हैं कंधे वैसे ही। ये देखिए, ये देखिए, दूसरा वाला भी लगा के दिखा देती हूँ मैं आपको। हमारा जो एक्स्ट्रा कपड़ा है उससे हमें आगे वाले कपड़े को कवर करना है इस तरीके से। ये देखिए, बिछा लिया मैंने एक्स्ट्रा कपड़ा जो है तुरपाई का, उससे हमने कवर कर लिया आगे वाले कपड़े को और उसके बाद सिलाई लगा दी। ये देखिए, तो ये फोल्ड जब हम करेंगे इसको तो ये आपको कुछ इस तरीके से दिखेगा, मैं आपको दिखा देती हूँ। ये देखिए, एकदम अच्छे से फिनिशिंग में। ये देखिए, अब हम इस पर तुरपाई करेंगे इस तरीके से और ये राउंड नेक हमारा इस तरीके से बन जाएगा। देखिए, तो अब मैं इसकी साइड में जो हमारे निशान लगे हुए थे वहाँ पे मैं फ़िटिंग लगा लूँगी। तो ये मैंने फ़िटिंग का जो निशान है वो डार्क कर लिया है, बट मैंने चोली से थोड़ा नीचे तक फ़िटिंग लिया हुआ है, मैंने ज़्यादा ऊपर नहीं लिया। तो मैंने फोर इंचेस नीचे लिया है, आप अपने अकॉर्डिंग ले लें या फिर आप ना लें। ये देखिए, तो इस निशान को मैं थोड़ा सा तिरछा कर दूँगी, यहाँ तक लेंगे हम, क्योंकि नीचे तो हमारा ढीला ही होगा, ये लूज़ होगा, तो हम थोड़ा सा ज़्यादा कपड़ा ले लेते हैं घेर के लिए। दूसरी साइड भी मैंने निशान पेस्ट कर लिए हैं। ये देखिए, तो अब मैं फिटिंग लगा लूँगी इसमें। ये देखिए, कट जो होता है इस kurti में बहुत डीप होता है, बट मैंने नीचे भी नीचे तक रखा है थोड़ा। तो ऐसे ही दूसरी साइड भी लगा लूँगी मैं फिटिंग। ये देखिए, तो ये लग गई है हमारी फिटिंग। अब इसके जो साइड्स के हैं, चाक हैं ये, इनको हम फोल्ड करेंगे। ये देखिए, ये जो चाक हैं हम इनको फोल्ड करेंगे। आप चाहें तो यहाँ पे बॉर्डर या फिर लेस का यूज़ भी कर सकते हैं। तो मैंने नीचे से फोल्ड करना शुरू करूँगी। ये देखिए, पतला सा फोल्ड करेंगे हम, बस हाफ इंचेस का अंदर फोल्ड करेंगे और हाफ इंचेस ऊपर से। ये देखिए, मैं इन पर पक्की सिलाई लगा रही हूँ, जिसकी वजह से हमें इस पर तुरपाई नहीं करनी पड़ेगी। ये देखिए, चाक वाला जो ऊपर पॉइंट आ गया है हमारा, यहाँ पे हम थोड़ा सिलाई लगाएंगे। सूट का जैसे चाक बनता है हमें वैसे ही बना लेना है यहाँ पर। बहुत ही सिंपल है ये kurti बनाना। तो देखिए, ये चाक भी बना लिया है मैंने एक साइड का। ये देखिए, मैं आपको दिखा देती हूँ। ये देखिए, ये बन गया है हमारा। ये देखिए परफेक्टली एकदम। तो मैंने अब ये दूसरी साइड का चाक ले लिया, हम इसको भी बना लेंगे, वैसे ही सिलाई लगा लेंगे हम जैसे हमने पहले वाले में लगाई थी। ये देखिए, तो उसी तरीके से मैं करती जाऊंगी इसमें भी। बहुत ही ट्रेंडिंग है आजकल ये कुर्तीज़। ये देखिए, तो मैंने यहाँ से भी फोल्ड कर लिया है ये, ये देखिए। अब इसका जो नीचे का है हम उसको फोल्ड कर लेंगे। ये देखिए, नीचे मैंने एक इंच इसका ही फोल्ड किया है बिकॉज़ इसकी लेंथ फिर कम हो जाती, इसलिए। ये देखिए, उसी तरीके से फोल्ड कर लेंगे जैसे हमने साइड्स के चाक फोल्ड किए थे, वैसे ही हम नीचे का दामन भी फोल्ड कर लेंगे। ये देखिए, तो गाइज़ मैंने इसको नीचे से भी फोल्ड कर लिया है। इसका एक जो पार्ट है वो मैंने नीचे से फोल्ड कर लिया। अब ऐसे ही दूसरा पार्ट भी फोल्ड करेंगे। तो मैंने ये इसकी स्लीव बनाई है गाइज़, इसकी डिज़ाइन अगर आपको चाहिए हो तो लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। तो जैसे कि स्लीव की जो लेंथ है वो मैंने तेरह इंचेस ली थी और मैंने बॉर्डर ढाई इंचेस का लगाया है इसमें। तो टोटल इसकी जो लेंथ है वो साढ़े पंद्रह या सोलह इंचेस तक हो गई है। आपको बनाना हो अगर ऐसा ही तो आप उसके अकॉर्डिंग बना लें, इसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी स्लीव की। तो मैं अब इस पर फिटिंग लगा लूँगी स्लीव पर। तो ये देखिए, ये जो स्लीव है उसे मैं नीचे से हल्की सी फ्रिल स्लीव जैसी शेप दूंगी, बेल स्लीव जैसी। ये देखिए, ताकि हमारी जो कोनी बैंड करते हैं हम तब थोड़ा टाइट हो जाता है, वो वाली दिक्कत नहीं आएगी इससे। ये देखिए, ऊपर को जॉइंट कर दी है मैंने लाइन। ऐसी ही हमने दूसरी वाली स्लीव पे भी निशान लगा लेंगे और दोनों पे फिटिंग लगा लेंगे और इसको kurti में अटैच कर लेंगे। और इसकी जो डीप cutting है उसको अब हम कर लेंगे। डीप cutting मैं हमेशा बाद में ही करती हूँ, आप चाहें तो पहले भी कर सकते हैं। ये देखिए, हल्की सी डबल सिलाई लगा ली है मैंने इसमें। ये देखिए, सीधे करके दिखा देती हूँ मैं आपको कि ये किस तरीके से हमारी आएगी। तो ये देखिए, थोड़ा हल्का सा ये यहाँ से ऐसे घूमे हुए आएगी थोड़ा सा। आपका अगर झोल ज़्यादा आ रहा हो तो आप थोड़ा सा कट लगा दें वहाँ पर, फिर ये आपके अच्छे से आ जाएगी। ये देखिए, तो ये स्लीव है हमारी, इसको मैं अपनी kurti में अटैच कर लूँगी। तो नॉर्मल हम जैसे स्लीव अटैच करते हैं गाइस, बिल्कुल वैसे ही हमें ये स्लीव भी अटैच करनी है, कुछ भी मुश्किल की बात नहीं है इसमें। आगे की जो cutting है वो हमें kurti की आगे की cutting से जॉइंट करनी है और kurti की जो बैक cutting है वो हमें स्लीव की बैक cutting के साथ रखनी है और जॉइंट कर देनी है। ये देखिए, और आप इसी तरीके से स्लीव्स लगाया करें, इससे अच्छी सी शेप आती है और झोल नहीं आता है, ना ही खिंचाव होता है। कुछ लोग ऐसा करते हैं कि स्लीव पहले अटैच करते हैं, उसके बाद फिटिंग लगाते हैं, बट आप पहले फिटिंग लगाया करें, उसके बाद स्लीव लगाया करें। ये देखिए, तो मैंने ये स्लीव भी अटैच कर दिया है इसमें। ये देखिए, बिल्कुल भी इसमें छोटे बड़े का जो इश्यू होता है वो नहीं हुआ है, क्योंकि हमने चेस्ट बराबर लिया हुआ था दोनों का, इसलिए। ये देखिए, तो देखिए एकदम फिनिशिंग में स्लीव अटैच हो गई है हमारी, कोई भी झोल नहीं आ रहा है, ना ही कहीं चुन्नट पड़ रही है। ये देखिए अटैच मैंने कर दी है ये। इसी तरीके से आप दूसरी स्लीव भी अटैच कर लें। ये देखिए, तो गाइस अब जो इसके साइड के जो चाक थे हमारे, उसमें हम latkan लगाएंगे। तो मैंने ये latkan बनाए हुए हैं, इनकी लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। तो हम इस तरीके से डोरी रखेंगे। आप चाहें तो लूप्स भी लगा सकते हैं इसमें, बट मैंने लूप्स नहीं लगाया है। ये देखिए, मैंने इनको नॉर्मली सिल दिया है बिकॉज़ ये ऐसे भी अच्छे लगते हैं। आप चाहें तो लूप्स लगा लें और उनके अंदर डोरी को डाल लें। तो मैंने ये दोनों साइड लगा लूँ। तो गाइज़ ये मेरा kurti का रेडी लुक है। ये देखिए, मैंने इसमें जो ये नेक पे जो डिज़ाइन बनाया हुआ है, इसकी भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, और साथ ही ये बैक डिज़ाइन का भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। मैंने ऑल ओवर जितना भी इसमें वर्क किया है आपको सबका लिंक मिल जाएगा। अगर आपको चाहिए हो तो आप डिस्क्रिप्शन में देख सकते हैं। ये स्लीव्स मैंने बनाई है, जैसे कि मैंने आपको बताया था, थोड़ी सी लूज़ बनाई है। ये देखिए, तो इस तरीके से मेरा कुछ ये kurti जो है बन के रेडी हुई हुई है। ये देखिए, साइड से मैंने ये latkan जो लगाए हुए हैं ये भी देख सकते हैं आप लोग। ये देखिए, ये रहे हमारे latkan. तो रेडी लुक बहुत ही प्यारा लग रहा है इस kurti का। आगे से प्लेट्स डली हुई हैं। ये देखिए, ये देखिए, नीचे मैंने जो इसका ट्राउज़र बनाया हुआ है, इसमें भी मैंने डिज़ाइन डाला हुआ है, इसका भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। ये देखिए इस तरीके से। तो गाइज़ अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें, साथ ही मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। और ऐसी और वीडियोस देखने के लिए आप मेरे साथ इंस्टाग्राम और फेसबुक पे बने रहें। Thank you guys, thanks for watching.